को बता दें, कनाडा के नागरिकों को वीजा नहीं मिलेगा। भारत सरकार ने वीजा बैन की पुष्टि की है। बड़ी खबर अपनी दर्शकों को बता दें, कनाडा के नागरिकों की एंट्री बंद कर दी गई है। कनाडा के नागरिकों को वीजा नहीं दिया जाएगा।
आज इंडिया और कनाडा का जो डिप्लोमेटिक मामला बिगड़ रहा था ना पिछले दो तीन दिन से, आज इंडिया ने एक और कदम उठाया दोस्तों। आज इंडिया ने बोला है Canadians को नो एंट्री, यानी कि जो कनाडा वासी भारत आना चाहते हैं उनके लिए स्विच ऑफ कर दिया है, उनको वीजा नहीं दिया जाएगा।
कि जब एक एक सिख को भारतीय गवर्नमेंट ने टेररिस्ट डिक्लेयर किया था आज से दो साल पहले, तो जस्टिन ट्रूडो ने उस वक्त उसके खिलाफ क्यों नहीं कोई एक्शन लिया? अगर वो किया होता तो आज वो निज्जर साहब कत्ल ना हुए होते।
जो मामला है ना अभी और बिगड़ेगा, और मैं आपको बताता हूं दोस्तों क्यों बिगड़ेगा, फिर मैं दूसरी खबर पे जाता हूं। ये मामला इसलिए बिगड़ेगा क्योंकि जस्टिन ट्रूडो ने भंड तो मार दी, उसको यह एहसास नहीं था जस्टिन ट्रूडो को कि जो कर रहा है इसके नताइज क्या होंगे।
उन्होंने अपने आप को इस काबिल कर दिया है कि कनाडा ऐसा मुल्क उनसे सॉरी करने के लिए मजबूर हो गया, ठीक है।
ऐसे ऐसे और हमारे हमारे यहाँ पे अफगानिस्तान के साथ कोई इशू हो जाए ना तो अफगानिस्तान बाढ़ उठा के ले जाता है, उतार के ले जाता है।
हमारे हुक्मरान जो है।
इन बच्चों को जो ये ट्वीट करते हैं कि आज भारत ट्रबल में है, भारत को घेरा डाल लिया है, कनाडा नीचे ले आएगा, मैं उन बच्चों से खासकर ये कहूंगा कि वो पहले भारतीय इकानमी के बारे में रिसर्च कर लें, और दूसरा उसके बाद ये मैं पूछूंगा कि जरा रिसर्च कर लें कि दुनिया के किन किन ममालिक में भारतीय डायस्पोरा जो है उनकी पोजीशन क्या है। अमेरिका के अंदर भारतीय diaspora is the richest possible diaspora.
Canada ने उसको इतना इतनी बातें करनी नहीं चाहिए थी, कोई ज़रूरत नहीं थी।
ठीक है।
अच्छा भला मुल्क चल रहा था, कोई ज़रूरत ही नहीं थी ऐसी इस तरह की स्टेटमेंट दे के तो उन्होंने खाम खा।
कि इस तरह से कोई स्टेटमेंट दी जाए।
और वो इंडिया ज़ाहिर है बड़ी पावर है, बड़ी बात है, बड़ी इकॉनमी है, उनके साथ उनके रिलेशन है, वो फिर उनको बात माननी पड़े।
हाँ हाँ।
जय हिंद दोस्तों, हमारी एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। भारत और कनाडा के बीच तनाव बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले दोनों देश के डिप्लोमेट्स को सस्पेंड किया गया और अब भारत सरकार ने कैनेडियाई नागरिकों के लिए वीज़ा सेवाओं को अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया है। ये भारत की ओर से अब तक का सबसे बड़ा कदम माना जा रहा है। दोनों देशों के बीच तनाव उस वक्त बढ़ गया जब कनाडा के पीएम ने खालिस्तान समर्थक हरदीप सिंह निज्जर की हत्या का आरोप भारत पर लगाया। एबीपी ने हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के हवाले से बताया, वीज़ा सेवाओं के निलंबन की कोई औपचारिक घोषणा नहीं की गई है। हालांकि कनाडा में वीज़ा आवेदन केंद्र चलाने वाले बीएलएस इंटरनेशनल ने इस संबंध में अपनी कनाडाई वेबसाइट पर एक मैसेज पोस्ट किया है, जिसमें लिखा है, भारतीय मिशन से महत्वपूर्ण सूचना परिचालन कारणों की वजह से गुरुवार से भारतीय वीज़ा सेवाओं को अगली सूचना तक निलंबित कर दिया गया है। हाल ही में कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने भारत पर आरोप लगाया था कि भारत ने खालिस्तानी आतंकवादी निज्जर की हत्या कनाडा में करवाई है, जिसकी जांच कनाडा के अधिकारी कर रहे हैं। पीएम ट्रूडो के इस बयान पर भारत सरकार ने कड़ी आपत्ति जताई थी और इसे झूठ बताया था। कनाडा में खालिस्तान समर्थकों की संख्या बेहद है और वो भारत के खिलाफ हमेशा साजिश रचते हैं।
कनाडा में बसे हिंदू समुदाय और उनके मंदिरों पर हमला करते हैं, जिसे लेकर भारत सरकार ने कनाडा की सरकार के सामने कितनी बार कार्रवाई करने की मांग की, लेकिन कनाडा की सरकार हमेशा से इसे नज़रअंदाज करती रही। अब इसी को लेकर भारत सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए कैनेडियाई नागरिकों का वीज़ा रद्द कर दिया है, जो एक पहल, अच्छी पहल मानी जा रही है। इस खबर पर पाकिस्तानी मीडिया का क्या रिएक्शन है, आइए देखते हैं।
ऐसा है वैसा है, इंडिया ने मारा, ये मारा, हमें ऐसे पूरे इस तरफ इशारा हो रहा है। इशारे से कुछ नहीं होता boss, you have to give proof, आपको सबूत देना पड़ेगा। सबूत उसके पास है नहीं। और यही बात और लोग कह रहे हैं, जेसी सिंह है, सिख्स फॉर अमेरिका, ठीक है दोस्तों, ये आ, सिख भाई हैं और ये अमेरिका में हैं, तो सिख्स ऑफ अमेरिका के ये हेड हैं, he is the head of that organisation. इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात बोली, इनका इनसे ये स्टेज पे बैठे थे तो किसी ने माइक दिया, बोला कि आप क्या समझते हैं सिंह साहब इसके बारे में, तो उन्होंने बोला यार अभी तक उसने कोई प्रूफ थोड़ा ना दिया, he has not given any proof. जब ये भारत गए थे जस्टिन ट्रूडो, तो इन्होंने एक बड़ा बैलेंस बयान दिया था, he had given a very balanced point of view. यहां पे आके पता नहीं क्या हो गया, यहां पे आके बिल्कुल जिसको कहते हैं कि बरखिलाफ, अचानक अचानक उल्टे पड़ गए। पहले उन्होंने बोला था कि हां जो सिख आबादी है, जो कनाडा में सिख आबादी है, उसमें से खालिस्तानी एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, तो हमें लगा कि हो सकता है कि ओवर रिएक्शन का कुछ मामला हो, लेकिन अब लग रहा है कि जस्टिन ट्रूडो ने अपने लिए गड्ढा खोद लिया है। ये जैसी सिंह साहब हैं, जैसी सिंह साहब का बयान है, और सिंह साहब ये कहते हैं कि जस्टिन ट्रूडो ने अपने आप के लिए गड्ढा खोद लिया, क्योंकि देखो एंड में ना आप किसी के ऊपर भी इल्जाम लगा सकते हो, आपका हक है इल्जाम लगाना, आप फिंगर पॉइंटिंग कर सकते हो कि साहब इसने मेरे साथ गलत करा है, लेकिन सबसे पहले जो लोग मांगेंगे वो है प्रूफ। इसने क्या करा जस्टिन ट्रूडो ने कि पंद्रह बीस खालिस्तानी गए इसके पास और बोला कि ट्रूडो साहब, ट्रूडो साहब ऐसा है कि ये तो पक्का रॉ ने मारा है, पक्का भारतीयों ने मारा है इसको। उसने, अरे यार आपको बोलना चाहिए कि आपके पास क्या प्रूफ है। जस्टिन ट्रूडो जो कर रहा है ना, फिर बयान आया, फिर बना बयान क्या आया उन्हीं का, जैसी सिंह साहब का, कि I think this is all political. वो कहते ये सिर्फ चुनाव जीतने के चक्कर में कर रहा है, लेकिन चुनाव जीतने के चक्कर में देखो अगर खरगोश चुनाव लड़ता है ना, खरगोश
है जिसको कहता जिसको कहा जाता है न्यू डेमोक्रेट पार्टी, जिसके हेड हैं जसप्रीत सिंह, उनके पास तकरीबन लगभग 25 एमपीए की सपोर्ट उनको हासिल है और उनकी सपोर्ट के बगैर जस्टिन ट्रूडो जो होते हैं वो जीरो हो जाते हैं। तो उन्होंने इस पे कैपिटलाइज किया, जिसकी बिल्कुल सही मिसाल दी डॉक्टर जयशंकर साहब ने, इसको नाम दिया है वोट बैंक पॉलिटिक्स। तो उन्होंने वोट बैंक पॉलिटिक्स खेली है और वो सपोर्ट हासिल करने के लिए सारा कुछ आ, उन्होंने ये एक तो रीजन ये है कि उन्होंने वो सपोर्ट, दूसरा जो उनका न्यू दिल्ली का ट्रिप था वो सबको पता है जिस तरह का ट्रिप था, उनका जहाज खराब हुआ, कोई सिग्निफिकेंट मीटिंग ना हो सकी, उन्होंने वापस आके उस पर रिटेलिएट किया। लेकिन उसको मैं समझता हूं कि उन्होंने इससे पहले यही नहीं सोचा कि you are you are a prime minister of Canada, आ, आपको पहले रिसर्च करनी चाहिए थी, इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए थी, एलिगेशन बेसिस के ऊपर आपको इतने इतना बड़ा ब्लंडर नहीं करना चाहिए था, नंबर वन। अब उसके बाद उन्होंने क्या किया है, उसके बाद उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट लेने की कोशिश की अमेरिका से और बर्तानिया से, दोनों ने रिफ्यूज किया। जब अमेरिका ने कहा है कि आप पहले अपनी योर इन्वेस्टिगेशन योर स्टेटमेंट, आप पहले इन्वेस्टिगेशन करें उसके बाद उससे डील करें। जो बर्तानिया ने स्टेटमेंट दी है उन्होंने उससे भी लोअर क्लास की स्टेटमेंट दी, उसमें भारत का नाम ही नहीं है। दूसरी उन्होंने ट्राई की, एक ऑर्गेनाइजेशन है फाइव आइज कंट्रीज, उन्होंने उनसे स्टेटमेंट लेने की कोशिश की, वहां से उनको कोई सपोर्ट हासिल नहीं हुई। उनकी फॉरेन मिनिस्टर इस वक्त यूनाइटेड नेशंस के इजलास के लिए न्यूयॉर्क आ चुकी हैं और उन्होंने कहा है कि वो जी सेवन कंट्रीज से ये इसकी सपोर्ट हासिल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में इन एलिगेशन के बेसिस पे, इल्जामात के बेसिस के ऊपर कोई भी जो कंट्री है वो इनको सपोर्ट नहीं देगा। बिलखसूस जब भारत दुनिया की पांचवी बड़ी इकानमी हो तो ये रिस्क कौन लेगा। मेरे ख्याल में इस वक्त Justin Trudeau is in a tight corner, he is under pressure. उन्होंने कर तो लिया है, जिस तरह आपने खुद फरमाया है कि अब वो जो है वो उसके बारे में सोच रहे हैं। टोन।
तो ये था पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन इंडिया द्वारा कैनेडियन लोगों के वीज़ा को रद्द करने को लेकर। आपकी राय में क्या भारतीय सरकार ने यह सही किया या फिर गलत, हमें कमेंट करके ज़रूर लिखें। मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।